दोस्तों ये है हमारे पास Poco F1 और इसके लिए सबसे नंबर वन बेस्ट रोम निकल के है। इसका नाम है AOSP extended 8.0 जो कि Android 11 के साथ आता है। परफॉर्मेंस, फीचर्स, बैटरी बैकअप सब कुछ डिटेल में बताऊंगा और बहुत बहुत सही रोम है यार, पर्सनली बता रहा हूँ, बहुत अच्छी लगी मुझे ये रोम। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो इंस्टॉलेशन सबसे लास्ट में देखेंगे, सबसे पहले फीचर्स देख लेते हैं। तो एक्सटेंशन में चलते हैं और यहाँ पर बैटरी सेटिंग्स में आप बैटरी स्टाइल, सर्कल वगैरह जो रखना है वो रखो, बैटरी का परसेंटेज सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कैरियर लेबल लगा सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन क्लॉक सेटिंग में आप ए एम पी एम जो रखना है वो रखो। उसके बाद चलते हैं स्टेटस बार आइटम्स में और यहाँ पर आपको जो जो रखना है वो रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन ट्रैफिक इंडिकेटर में चलते हैं। ट्रैफिक इंडिकेटर में आप अपना नेट की स्पीड वगैरह दिखा सकते हो, अपलोड डाउनलोड स्पीड या दोनों भी दिखा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन में चलते हैं डिस्प्ले कटआउट सेटिंग, यहाँ पर आप अपने नॉच को वगैरह सेट कर सकते हो। फिर चलते हैं मिस एक्सटेंशंस में और यहाँ पर आप ए एक्स का लोगो लगा सकते हो, फोर जी आइकन, वोल्टी वगैरह लगा सकते हो। ब्राइटनेस कंट्रोलर को आप ऐसे मतलब ऑन कर सकते हो, बटन पर्टिकुलरली बटन लगा सकते हो ब्राइटनेस कंट्रोलर का। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन में, यहाँ पर क्यू एस पैनल में चलते हैं और यहाँ पे क्यू बी पैनल में यहाँ पे आपको vibration, vibrate on connect, vibrate on waiting जो कॉल में रहता है ना वो सब लगा सकते हो। क्विक सेटिंग्स में आप वाइब्रेट ऑन टच वगैरह का ऑप्शन इनेबल कर सकते हो, ब्राइटनेस स्लाइडर वगैरह, एडेप्टिव ब्राइटनेस बटन लगा सकते हो, कंट्रोल बटन लगा सकते हो ब्राइटनेस का स्पेशली। देखो मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखो इस तरह से यहाँ पे प्लस और माइनस का बटन मिल जाता है कंट्रोल करने के लिए। उसके बाद चलते हैं नेविगेशन बार में और यहाँ पर आप जो गेस्चर वगैरह लगा सकते हो, जो अपने बटन्स होते हैं जो नेविगेशन बटन्स उनको इन्वर्ट वगैरह कर सकते हो। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन में, गेस्चर में पता ही वही रहेगा। गेस्चर देख लेते हैं एक बार। यहाँ पर वो कैमरा जो डबल पावर पावर की को दो बार प्रेस करने के बाद जो ऐसा कैमरा वगैरह ओपन होता है ऐसे टाइप लगा सकते हो। स्क्रीन, ठीक है, लॉक स्क्रीन, शॉर्टकट्स, उसके बाद लॉक स्क्रीन यूआई कैसा होना आपको, double tap to sleep, double tap to wake, दोनों प्रॉपरली परफेक्टली वर्क कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट सेटिंग में चलते हैं। उसके बाद यहाँ बैटरी की बात करें तो यहाँ बैटरी पे जो लाइट वगैरह रहते हैं हम उसे लो बैटरी पे लाइट लगना चाहिए, जो नोटिफिकेशन लाइट रहता है उसको लगा सकते हैं।
कस्टमाइजेशन में लाइट थीम, डार्क थीम, उसके बाद जो नाइट मोड वगैरह है वो भी मिल जाएगा, और एंशिएंट कलर वो भी प्रॉपरली आप जो चाहिए वो सेट कर सकते हो, उनका शेप सेट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो फॉन्ट होता है अपने मतलब पूरे फ़ोन का वो चेंज कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में चलते हैं, बटन्स में चलते हैं। तो बटन्स में चलने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग्स मिल जाएंगी, जैसे कि टॉर्च को वगैरह बटन से आप जो पावर बटन्स होती हैं उनसे वगैरह ऑन कर सकते हो, चार्जिंग एनिमेशन, स्क्रीनशॉट, सब कुछ परफेक्टली वर्क कर रहा है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में चलते हैं हम, तो आप एडिट भी कर सकते हो इस तरह से स्क्रीनशॉट निकालने के बाद। उसके बाद चलते हैं हम जनरल टास्क। उसके बाद गेमिंग मोड में आपको ढेर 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 सारे ऑप्शन मिलते हैं यहाँ पर, मतलब पूरा गेमिंग के लिए ज़बरदस्त ये रोम बनाई गई ऐसा लग रहा है। ये देखो ए पी एक्स मोड, यहाँ पर डायनामिक मोड, कौन से ऐप्स गेम मोड के लिए ऐड करने हैं, ऑटोमेटिकली अगर गेम जैसे ऐप्स दिखते हैं तो उन्हें ऐड कैसे करना है, ऐसे सभी ऑप्शंस गेम मोड में आपको मिल जाएंगे। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन में, चलते हैं बैटरी में। तो यहाँ पर बैटरी में आपको अच्छी खासी बैटरी बैटरी बहुत अच्छी मिल जाएंगी, नाइट लाइट अच्छे से वर्क कर रहा है, ठीक है। बैटरी परफॉर्मेंस बहुत सही लगी यार इस रोम की। उसके बाद यहाँ पर next option auto rotate screen totally work कर रहा है, ऑल रोटेट मतलब पूरा राउंड राउंड पूरा रोटेट ऑल रोटेट काम कर रहा है यहाँ पे। अब यहाँ पर आप कलर्स वगैरह सेट कर सकते हो, सैचुरेटेड, बूस्टेड, नेचुरल वगैरह सेट कर सकते हो। उसके बाद वेक ऑन प्लग जब चार्जिंग वगैरह लगाते हैं, पॉकेट डिटेक्शन वगैरह मिल जाएगा यहाँ पर आपको, जिससे आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा, आपके जेब में होगा तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर साउंड क्वालिटी बेस्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, परफॉर्मेंस बिल्कुल तगड़ी परफॉर्मेंस है भाई। उसके बाद फेस अनलॉक, ऐप लॉकर सब कुछ प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। ऐप लॉकर को आप हाइड भी कर सकते हो अपने ऐप को, ठीक है, लॉक भी लगा सकते हो और हाइड भी कर सकते हो, दोनों ऑप्शन है, सही है, जो चाहिए सब कुछ दिए गए यहाँ पर। जैसे कि आपको दिखा देता हूँ, ये देखो प्रॉपरली वर्क कर रहा है, ठीक है। फिंगरप्रिंट सेंसर से आप उस ऐप अनलॉक भी कर सकते हो ऐप लॉकर में से। उसके बाद चलते हैं सिस्टम में, और सिस्टम में जाने के बाद यहाँ पे मी एक्स्ट्रा दिया ना, इस पे बहुत ज़बरदस्त ऑप्शन मिलेंगे आपको। डिस्प्ले कलर कैलिब्रेशन कर सकते हो आपको, मतलब कलर को बढ़िया मॉडिफाई कर सकते हो कैसा दिखना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा आपको दिखाया जाएगा, एनिमेशन बूस्ट, मतलब ये भी परफॉर्मेंस से रिलेटेड है, ठीक है। उसके बाद आप ट्विक्स कर सकते हो अपने परफॉर्मेंस चाहिए तो परफॉर्मेंस, गेमिंग मोड चाहिए तो गेमिंग मोड, या फिर आपको बैटरी चाहिए तो बैटरी, मतलब कस्टमाइजेशन आपको दी गई है जिससे आप अपना परफॉर्मेंस को मेंटेन कर सकते हो, बैटरी बैकअप को मेंटेन कर सकते हो, जिससे आपको बैटरी बैकअप चाहिए तो बैटरी बैकअप मिलेगी, परफॉर्मेंस चाहिए तो परफॉर्मेंस मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर एक ज़बरदस्त मेरे को ये बहुत बढ़िया लगा, जैसे आप देख रहे हो सिली लिनक्स मोड जो है यहाँ पर इन्फोर्सिंग मिल जाता है, ठीक है, ये बहुत सही ऑप्शन दिया है भाई यहाँ पे। उसके बाद डेवलपर ऑप्शन का आपको पता ही है, वो डेवलपर ऑप्शन इनेबल करके आप फ्री फॉर्म्स ऑफ विंडोज़ जो होता है उसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। एक छोटा सा बॉक्स टाइप इस तरह से।
बैटरी परफॉर्मेंस सब कुछ तगड़ा है, फीचर्स भी बहुत ज़्यादा तगड़े दे दिए हैं। सही रोम है यार, बहुत सही रोम है। एंड्रॉयड 11 के साथ है, लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच के साथ आता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, सही है। 5 मार्च का सिक्योरिटी पैच है, बिल्कुल स्मूथ है, मक्खन है, कोई लैग वैग का इशू देखने को नहीं मिलेगा, बिल्कुल प्रॉपरली वर्क करेगा। बग्स कोई देखने को नहीं मिले हैं। अगर आपको देखने को मिलता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, सबको भी मतलब पता चल जाएगा क्या क्या इसमें बग्स भी है क्या। तो मुझे देखने को नहीं मिले बग्स, बहुत सही रोम लगी यार ये, ठीक है। वाइब्रेट ऑन कॉल्स ये सब आप कर सकते हो, जो कॉल में सेटिंग्स जो नॉर्मल सभी रोम्स में होते हैं इस तरह से। कॉलिंग की बात करें, सभी कॉलिंग्स परफेक्टली वर्क कर रहे हैं, ठीक है। कॉल रिकॉर्डिंग का कोई ऑप्शन दिया नहीं है यहाँ पे वैसे, ठीक है। उसके बाद बात करें नोटिफिकेशन पैनल की, उसके शेप कलर वगैरह चेंज कर सकते हो, मैंने पहले ही बताया था। सेफ्टी नेट आपको फेल देखने को मिलेगा, इसको पास करने के लिए आपको रूट करके एक जिप फाइल फ्लैश करनी होगी रूट से। इसके रिगार्डिंग वीडियो आई बटन पे मिल जाएगा। इसके बाद जी कैम जो है वो वर्क नहीं करेगा, जी कैम काम नहीं कर रहा है, लेकिन इसके साथ जो कैमरा आता है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है, ठीक है। क्लियरिटी भी अच्छी मिल रही है। उसके बाद इसमें जी ऐप्स नहीं मिलते हैं। जी ऐप्स कैसे इंस्टॉल करना है इसके रिगार्डिंग वीडियो आई बटन पे मिल जाएगा। तो चलिए अभी इंस्टॉलेशन प्रोसेस पे आ जाते हैं। तो सबसे पहले अपने फ़ोन को कस्टम रिकवरी में बूट करना है। कस्टम रिकवरी कैसे इंस्टॉल करते हैं इसके रिगार्डिंग वीडियो आई बटन पे मिल जाएगा। और यहाँ पर बूट होने के बाद यहाँ पे वाइप पे जाओ, एडवांस वाइप पे जाओ, डेल्विक कैश सिस्टम वेंडर डेटा को सिलेक्ट करो, सिंपली स्वाइप कर दो। उसके बाद आपको जाना है इंस्टॉल बटन पर। इंस्टॉल बटन पे जाकर आपको अपनी रोम सिलेक्ट कर लेनी है। ये देखिए ये विदाउट जी ऐप्स है तो इसको सिलेक्ट कर लेना है और इंस्टॉल कर लेना है। जी ऐप्स कैसे इंस्टॉल करते हैं इसके रिगार्डिंग वीडियो आई बटन पे मिल जाएगा वो भी। इसके बाद अपना इसके बाद आपको ना बैक जाना है, एक बार सेंटर की बटन दबाओ, बैक जाओ और एक बार वाइप पे जाओ। तो ये वाइप बटन पे जाना है, फॉर्मेट डेटा पे जाना है, यहाँ पे लिखना है वाई एस और राइट बटन पे टिक कर देना है जो कीबोर्ड में है। इसके बाद ये फॉर्मेट डेटा हो जाएगा। उसके बाद सिंपली रीबूट सिस्टम पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे डू नॉट इंस्टॉल पे क्लिक कर सकते हो आप, ठीक है। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखो, बूट होने में थोड़ा टाइम लेगा तो बी पेशेंट।